हरे कृष्णा, आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज रसपान कीजिए वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की मोहिनी एकादशी का। समय समय पर भगवान श्री कृष्ण धर्मराज युधिष्ठिर को मास में पड़ने वाली सभी एकादशी व्रत का महात्म्य बताते रहते हैं। ऐसे ही एक बार वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी बीतने पर धर्मराज युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा, हे जनार्दन, वैशाख मास के शुक्ल पक्ष में किस नाम की एकादशी होती है, उसका क्या फल होता है तथा उसके लिए कौन सी विधि है, कृपा पूर्वक बताइए। तब भगवान श्री कृष्ण कहने लगे, हे धर्मराज, पूर्व काल में परम बुद्धिमान श्री रामचंद्र जी ने महर्षि वशिष्ठ जी से यही बात पूछी थी जिसे आज तुम मुझसे पूछ रहे हो। श्री राम जी ने कहा, हे भगवान, जो समस्त पापों का क्षय तथा सभी प्रकार के दुखों का निवारण करने वाला व्रतों में उत्तम व्रत हो, उसे मैं सुनना चाहता हूँ। तब वशिष्ठ जी बोले कि हे श्री राम, आपने बहुत उत्तम बात पूछी है। मनुष्य आपका नाम लेने से ही सब पापों से शुद्ध हो जाता है। फिर भी लोगों के हित की इच्छा से मैं पवित्रों में पवित्र उत्तम व्रत का वर्णन करूंगा। वैशाख मास के शुक्ल पक्ष में जो एकादशी होती है उसका नाम मोहिनी एकादशी है और वह सभी पापों को हरने वाली और उत्तम है। इस व्रत के प्रभाव से मनुष्य मोहजाल तथा पातक समूह अर्थात पापों से छुटकारा पा जाते हैं। सरस्वती नदी के रमणीय तट पर भद्रावती नाम की बहुत सुंदर नगरी है। वहां धृतिमान नाम का एक राजा जो चंद्र वंश में उत्पन्न और सत्य प्रतिज्ञ थे, राज्य करते थे। उसी नगर में एक वैश्य भी रहता था जो कि धन धान्य से परिपूर्ण और समृद्धशाली था। उसका नाम था धनपाल। वह सदा ही पुण्य कर्मों में लगा रहता। दूसरों के लिए कुआं, मठ, बगीचा, पोखर, घर, सरोवर आदि बनवाया करता था। भगवान श्री विष्णु की भक्ति में उसका बहुत अनुराग था और वह सदा शांत दिखता था। उसके पांच पुत्र थे, सुमना, द्युतिमान, मेधावी, सुकृत तथा धृष्ट बुद्धि। धृष्ट बुद्धि पांचवा बेटा था। वह सदा बड़े बड़े पापों में ही लगा रहता था। जुए आदि दुर्व्यसनों में उसकी बहुत आसक्ति थी और वह वेश्याओं से मिलने के लिए हर समय लालयित रहता था। उसकी बुद्धि न तो देवताओं के पूजन में लगती और न पितरों तथा ब्राह्मणों के सत्कार में। वह दुष्टात्मा अन्याय के मार्ग पर चलकर अपने पिता का सारा धन बर्बाद किया करता था। ऐसे ही एक दिन वह वेश्या के गले में बांह डाले चौराहे पर घूमता हुआ देखा गया। तब उसके पिता ने उसे घर से निकाल दिया तथा बंधु बांधवों ने भी उसका परित्याग कर दिया। अब वह दिन रात दुख और शोक में डूबा तथा कष्ट पर कष्ट उठाता हुआ इधर उधर भटकने लगा।
एक दिन किसी पुण्य के उदय होने से वह महर्षि कौंडिन्य के आश्रम में जा पहुंचा, क्योंकि वैशाख का महीना था और तपोधन कौंडिन्य गंगा जी में स्नान करके आए थे। धृष्ट बुद्धि शोक के भार से पीड़ित होकर हाथ जोड़कर मुनिवर कौंडिन्य के पास गया और कहने लगा, हे ब्राह्मण, हे द्विश्रेष्ठ, मुझ पर दया करके कोई ऐसा व्रत बताइए जिसके पुण्य के प्रभाव से मेरी मुक्ति हो जाए। मैं बहुत दुख में हूँ। कौंडिन्य उसकी बात सुनकर कहने लगे, वैशाख के शुक्ल पक्ष में मोहिनी नाम से प्रसिद्ध एकादशी का व्रत करो। मोहिनी एकादशी का उपवास करने पर प्राणियों के अनेकों जन्मों के किए हुए मेरु पर्वत जैसे महापाप भी नष्ट हो जाते हैं। ऋषि वशिष्ठ जी कहते हैं कि हे श्री राम, मुनि का यह वचन सुनकर धृष्ट बुद्धि का मन प्रसन्न हो गया। फिर उसने कौंडिन्य ऋषि के उपदेश से विधि पूर्वक मोहिनी एकादशी का व्रत किया। हे नृपश्रेष्ठ, इस व्रत को करने से वह निष्पाप हो गया और दिव्य देह धारण कर गरुड़ पर आरूढ़ होकर सभी प्रकार के उपद्रवों से रहित श्री विष्णु भगवान के धाम को चला गया। इस प्रकार यह मोहिनी व्रत सभी व्रतों में उत्तम है। इस दिन जो भी भक्त सच्चे मन से इस कथा को पढ़ता है या सुनता है, उसे सहस्त्र गोदान का फल प्राप्त होता है। ये थी मोहिनी एकादशी की व्रत कथा, जो कि आपको पूजा करते समय जरूर सुननी चाहिए। अब रसपान कीजिए दूसरी कथा का, क्योंकि मोहिनी एकादशी है और मोहिनी अवतार भगवान विष्णु का ही अवतार है। भगवान विष्णु ने ये अवतार क्यों धारण किया, इसके बारे में पुराणों में बहुत ही रोचक कथा मिलती है और ये कथा जुड़ी है समुद्र मंथन से। हम सभी ने समुद्र मंथन के बारे में कहीं ना कहीं पढ़ा या सुना होगा। इसी तरह से जब देवताओं और असुरों ने समुद्र में कहीं छुपे हुए अमृत के बारे में जाना, तो उन दोनों ने ही, अर्थात असुरों और देवताओं ने ही उस अमृत को प्राप्त करने का सोचा। लेकिन केवल एक वर्ग के द्वारा ही समुद्र मंथन करना संभव नहीं था। तब उन दोनों पक्षों ने निर्णय लिया कि एक साथ समुद्र मंथन किया जाए। समुद्र मंथन के समय अन्य ने भी सहयोग किया, जिसमें मंदराचल पर्वत श्रेणी ने मथनी का काम करने के लिए अपना सहयोग दिया और वासुकी नाग को रस्सी की जगह उपयोग किया गया। वहीं भगवान विष्णु ने भी कच्छप अवतार धारण कर मंथन हेतु एक स्थिर आधार देने में अपना सहयोग दिया। कहते हैं कि मोहिनी अवतार भगवान श्री हरि का एकमात्र स्त्री अवतार है। जब देवताओं और राक्षसों में ये निर्णय हुआ कि सभी बारी बारी से निकलने वाली चीजों को आपस में बांट लिया जाएगा, तो समुद्र मंथन के समय कुल चौदह दिव्य रत्न प्राप्त हुए, जिसमें सबसे पहले हलाहल विष निकला, जिसे कोई भी लेने को तैयार नहीं हुआ। जब कोई भी लेने को तैयार नहीं हुआ, तब स्वयं भगवान महादेव ने हलाहल को अपने कंठ में धारण कर समस्त सृष्टि की रक्षा की। फिर माँ लक्ष्मी जी भी प्रकट हुई, जिन्हें भगवान विष्णु ने अपनी पत्नी के रूप में अपनाया।
सबसे अंत में अमृत कलश लेकर भगवान धन्वंतरी प्रकट हुए, जिन्हें देखते ही देवताओं और असुरों में उसे पाने के लिए होड़ मच गई। देवताओं को डर था कि यदि राक्षसगण अमृत को ग्रहण कर लेते हैं तब तो वो और भी अधिक शक्तिशाली हो जाएंगे और इस सृष्टि का संचालन फिर सही ढंग से नहीं हो पाएगा। सारी समस्या ज्ञात होने के बाद भगवान विष्णु ने इस परेशानी से मुक्ति दिलाने के लिए मोहिनी रूप धारण किया और राक्षसों को रिझाते हुए सभी को बारी-बारी से अपने हाथों से अमृत पिलाने का निर्णय लिया। तब उन्होंने सबसे पहले देवताओं को अमृत पान कराया। उन्हीं राक्षसों में एक राक्षस ने छल करके देवताओं का रूप धारण कर अमृत पान कर लिया और जैसे ही भगवान विष्णु को इस बात का पता चला, उन्होंने अपने सुदर्शन चक्र से उसका सिर धड़ से अलग कर दिया, जिसे हम राहु केतु के रूप में जानते हैं। और ऐसी मान्यता है कि सूर्य और चंद्रमा ने ही भगवान विष्णु को उस दैत्य के छल से अमृत पान करने के बारे में बताया था। तभी से कहा जाता है कि हर बार सूर्य और चंद्रमा में जो ग्रहण लगता है वो राहु केतु के द्वारा ही लगता है। हालांकि अगर वैज्ञानिक दृष्टि से बात की जाए तो ग्रहण लगना अपने आप में एक खगोलीय घटना होती है। इस प्रकार से जिस दिन भगवान श्री हरि ने मोहिनी अवतार धारण किया वह तिथि वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि थी, इसलिए इस एकादशी का नाम मोहिनी एकादशी पड़ गया। मास में पड़ने वाली सभी एकादशी व्रत भगवान विष्णु के ही अवतारों पर आधारित है और हर एकादशी व्रत भगवान विष्णु के अवतारों के नाम से ही जुड़ा हुआ है। ये थी आज की वीडियो। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में विष्णु भगवान की जय लिखकर चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही आप एकादशी व्रत की संपूर्ण पूजा विधि, तिथि और शुभ मुहूर्त की जानकारी भी हमारे इसी चैनल पर प्राप्त कर सकते हैं।